सर, आप तो डॉक्टर भी हैं, वित्तराजे बन्तरी भी हैं, और जन्राण बन दोजार बाइस की थीम भी जो है, वो बजट के लिए बूस्टर डोस की है, तो क्या हेल्थ सेक्टर में बच्चों को बुस्टर डोस लग सकें, बच्चों को वैक्सिनेशन लग सकें, उसकी उनके लिए भी कोबिड के आशंकाएं हैं तो उनके वैक्सिनेशन के लिए क्या कोई प्रावधान बजट में किया गया है कि इसमें मैं पहले डॉक्तर बुखे डॉक्तर के बार में बताना चाहता हूं कैसा है कुणसा भी मेडिसीन अगर बरजार में लाना है समझो वैक्सिन का रिसर्च कैसा हुगा है तो वैक्सिन का रिसर्च कैसा हुगा है वैक्सिन पड़े बन चुकी है और उसका क्लिनिकल ट्राइल्स लेते हैं तो clinical trials पहले animal पे लेते हैं और animal के बाद human पे लेते हैं और human पे लेने के बाद उसको कुछ volunteers लेना पड़ता है तो human पे लेने के बाद इस वैक्सिन्स कितना successful है वो भी देखना पड़ता है और successful होगा तो ही फिर हम vaccines लोगों को मिलता है तो अभी वैक्सिन के बाद निकली तो वैसा ये जो किल्निकल ट्राइल्स है वो बड़े बच्चे बोल तो पंदरा सो आट्रा साल उसके उपर किल्निकल ट्राइल्स हो चुक है और जो चोटे हैं उमर से चोटे वो किल्निकल ट्राइल्स चल रहे हैं तो होने के बाद किल्निक बच्चें के लिए वैक्षिन आ सकता है उसमें कोई डाउट नहीं है मैं इतना ही बताना चाहता हूँ जहां ज़रुरत है वहां मैं पहले बुझे से बोला कि सब्लेमेंटरी बजट आ सकता है वो मदद हो सकते है लेकिन हेल्थ इस अप्राइरिटी मुझे आपसे डिसकस करने के लिए बहुत ही अच्छा लग रहा है कि अगर इंडिया में वैक्षिन के खोज या रिसर्च नहीं होता था तो क्या होता था हम इतना आज एक सुपचास करोड़ लोगों को वैक्षिन मिल चुका है और यह वैक्षिन हमारे पास बना है इसलिए फ्री में वैक्षिन दिय इसका खोज किया है इसका रिसर्च किया है और रिसर्च करने के बाद मैं बोला उसका सिस्टिम क्या है ज्यादा डिटेल बताना नहीं चाहता लेकिन लोगों को वैक्षिन मिला है तो यह वैक्षिन आज एक सुपचास करोड़ लोगों को मिल चुका है यह वैक्षिन अभी 15 से 18 साल थे बच्चों को मिल रहा है और उसका छोटे बच्चों को भी मिल सकता है उसका प्रविजन जो आपने पूचा है इसका कुछ प्रविजन भी इसमें हो सकता है उसमें health को priority है निश्यत रूप से तो COVID की इस महामारी के दौरान चिंताओं को कम करने के लिए बच्चों के लिए भी आपने जो आश्वसन दिया उससे उमीद जगती है कि राहत मिलेगी कुछ सुकून मिलेगा और आपने supplementary budget की बात कहके थोड़ी उमीद और जगा दी है कि सरकार जेब के के लिए भी कुछ राहत दे सकती है आने वाले budget के supplementary edition में तो हमसे ये तमाम चीजें साजा करने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया डॉक्टर भगवत कराड़ और उमीद की जानी चाहिए कि सरकार और जन्धन मन की बात की बीच समवाद बना रहे है ABP News आपको रखे आगे